हलो फ्रेंड्स में चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में जानेंगे गर्मी में पौधे के लिए सुपर टॉनिक कैसे बनाएं या टॉनिक पौधे को अलदी ही नहीं रखेगा बलकि पौधे की रोग परतिरोधक छमता बनाए रखेगा इसके इ घर में कई बार बेल पके हुए लेकर आते हैं वो खराब हो जाते हैं यदि गार्डिनिंग के सौखीन है तो इस खराब हुए बेल को कभी फेके नहीं इससे लिक्विड फर्टिलाइजर बनाकर पौधे को दे सकते हैं पौधे के लिए या फर्टिलाइजर गर्मी में ही अच्छे होते हैं बेल के सारे पल्प को हटा कर पानी में मैस कर ले बेल में बिटामिन Сी आईरान मेगनीशियम और बहुत सारे पोशक्तत होते हैं जो पौधे के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं इस मैस किये हुए बेल को छान ले छानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसमें छोटे छोटे बीज होते हैं बीज और पल्प को हटा दे इसमें छोटा सा टुकड़ा गुड का डाल दे गुड इस लिक्विट फर्टिलाइजर को फर्मेंट कर ज्यादा पावरफुल टॉनिक बना देता है इस बेल से बने हुए लिक्विट फर्टिलाइजर को ढखकन बंद कर दस दिन के लिए यूँ ही छान वाली जगा में छोड़ दे बस एक बार इसके ढखकन को खोलें और बंद करें रोज या परकिरिया करें इस से इस लिक्विट फर्टिलाइजर की गैस निकलती रहेगी दस दिन के बाद या लिक्विट फर्टिलाइजर फर्मेंट हो जाते हैं और पौधे में डालने के लिए तैयार हो जाते हैं यूज कैसे करना है एक पार्ट इस लिक्विट पर्टिलाइजर ले और इसमें 10 गुना पानी मिला ले जदी पानी में डेल्यूट कर पौधे में डालते हैं तो पौधे को कोई नुकसान नहीं पहुंसता कई लोग सोचते हैं गुड के इस्तमाल से पौधे में चीटियां लग जाती है लेकिन इसमें चीटियां नहीं लगती इस बायो इंजाइम को श्टोर कर भी रख सकते हैं गुड में बहुत अच्छी मात्रा में फौसफोरस, आईरन, मैगनीशियम, पोटास पाए जाते हैं जो पौधे में फूलों की संख्या को बढ़ाता है और पौधे की जड़े बिक्सित होती है इसके इस्तमाल से पौधे काफी स्वस्त रहते हैं इसलिए गुड का इस्तमाल हम अपने लिक्विट फर्टिलाइजर बनाने में आसानी से कर सकते हैं इस लिक्विट फर्टिलाइजर का इस्तमाल हर एक साथ दिन के अंदर में फिर से रिपीट कर सकते हैं इस liquid fertilizer का पतियों पर भी छड़काव कर सकते हैं पतियों पर छड़काव करने से पतियां काफी स्वस्त रहती है गुलाव, मोगरा, गुड़हल, अपराजिता सभी परकार के पौधे में इस liquid fertilizer का इस्तमाल कर सकते हैं इसके इस्तमाल से कुछी दिनों में बहतर result देखने को मिलते हैं इस तरह घर में बेकार चीजों से ही अपने पौधे के लिए सूपर टॉनिक बना कर पौधे को healthy रख सकते हैं गर्मी के मौसम में हमारे घर में बेल तो अक्सर आते ही रहते हैं बेल हमारे स्वास के लिए जितना अच्छा है उतना ही हमारे पौधे के लिए भी काफी अच्छे होते हैं बेल के पौधे तयार करना चाहते हैं तो गर्मी में बेल के बीच से पौधे तयार कर सकते हैं गर्मी में बहुत आसानी से बेल के बीस से पौधे तयार हो जाते हैं इस तरीके से वेस्ट चीजों का बेस्ट मेनेजमेंट कर पौधे को हल्दी रख सकते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद